नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
इस वीडियो में हम बात करेंगे शून्य सदिश की, जिसे हम जीरो वेक्टर भी कहते हैं। अब ये एक ऐसा वेक्टर होता है जिसका परिमाण कितना होगा? जीरो होगा। अब इसका क्या मतलब हुआ? आपको ये पता ही है कि यदि किसी वेक्टर को ऐसे दर्शाया जाता है तो इसकी जो लंबाई होती है वो क्या दर्शाता है? इस वेक्टर का परिमाण दर्शाता है। अब यदि किसी वेक्टर का परिमाण ही जीरो है तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब है कि उसका जो प्रारंभिक बिंदु है वही उसका टर्मिनल बिंदु भी है, यानी कि उसका प्रारंभिक बिंदु एवं टर्मिनल बिंदु संपाती हैं, है ना? क्योंकि तभी तो उसकी जो लंबाई है वो क्या आई है? जीरो आई है। अर्थात शून्य सदिश एक ऐसा सदिश होता है जिसके प्रारंभिक बिंदु एवं टर्मिनल बिंदु संपाती होते हैं या कोइंसाइड करते हैं। इसे हम जीरो वेक्टर कहते हैं। इसके साथ साथ इसे नल वेक्टर भी कहा जाता है, ठीक है, नल वेक्टर, ठीक है। अब इसे प्रदर्शित कैसे किया जाता है? तो इसे या तो हम शून्य और ऊपर वेक्टर लगा देते हैं, या तो ऐसे प्रदर्शित करते हैं, या फिर ऐसे प्रदर्शित करते हैं। अब एक प्रश्न आता है कि हमें इस सदिश की जरूरत पड़ी क्यों? तो मैं अब आपके सामने कुछ बिंदु रख रही हूं। जब आप इन्हें पढ़ेंगे तो आप बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे कि आखिरकार हम इस वेक्टर को क्यों पढ़ रहे हैं और इसकी जरूरत क्यों पड़ी। तो मान लीजिए यदि ऐसा है कि आपके पास कोई दो समान वेक्टर हैं, वेक्टर ए और वेक्टर बी, ठीक है, ये समान है।
अब यदि आपको कोई पूछे कि यदि हम वेक्टर ए से वेक्टर बी को क्या कर दें, घटा दें, तो इसका मान क्या आएगा? ठीक है, दूसरा प्रश्न यह है कि यदि कोई वेक्टर ए, ठीक है, कोई वेक्टर बी और कोई तीसरा वेक्टर सी, ये मिलकर एक बंद आकृति का निर्माण करते हैं, यानी कि कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन सभी की दिशा क्या है, एक ही क्रम में है और एक बंद आकृति का निर्माण कर रहे हैं। तो यदि अब आपको पूछा जाए कि यहाँ पर vector A plus vector B plus vector C क्या होगा, यानी कि यहाँ से जब आपने देखा तो vector A plus vector B plus vector C क्या होगा, तो आप देख सकते हैं कि विस्थापन यहाँ पर क्या आ रहा है, ठीक है, तो ये क्या होगा। तीसरा प्रश्न यह है कि क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यहाँ पर मूल बिंदु, मूल बिंदु कौन सा होता है, ये वाला, तो इसका स्थिति वेक्टर क्या होगा? ठीक है, तो ये भी एक प्रश्न है कि इसके स्थिति वेक्टर को हम कैसे दर्शाएँगे। चलिए अब बात करते हैं चौथे प्रश्न की। चौथा प्रश्न है, यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो उसका विस्थापन वेक्टर क्या होगा? ठीक है, तो ये भी एक सोचने वाली बात है। इसके अलावा एक और प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि यदि कोई वस्तु समान वेग से गतिशील है तो उस वस्तु का त्वरण क्या होगा? अर्थात देखिए, यदि कोई वस्तु समान वेग से गतिशील है तो यहाँ पर क्या बोलेंगे हम, देखिए, समान वेग से गतिशील। इस बात का क्या मतलब हुआ? इस बात का मतलब हुआ कि जो वेग में परिवर्तन है वो कितना है, वो शून्य है। ठीक है, अब आपसे मैं ये पूछ रही हूं कि इस वस्तु का जो त्वरण वेक्टर होगा वो क्या होगा। अब आपको पता है त्वरण क्या होता है, वेग में परिवर्तन अपॉन परिवर्तन में लगा समय। यदि वेग में परिवर्तन ही शून्य है तो इसका त्वरण का जो वेक्टर है वो क्या होना चाहिए? तो निश्चित रूप से इन सभी का उत्तर है, क्या आएगा इन सभी का उत्तर? इन सभी का उत्तर है शून्य सदिश। तो यहाँ पर जितने भी मैंने आपसे प्रश्न पूछे हैं, यानी कि ये पाँच के पाँच प्रश्न, ठीक है, तो चार प्रश्न तो ये है और पहला प्रश्न क्या था वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। ये देखिए, तो इन सभी का उत्तर क्या है, शून्य सदिश है। तो अब मैं उम्मीद करती हूं कि आप ये समझ गए होंगे कि हमें शून्य सदिश पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ी। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं शून्य सदिश के कुछ गुण।
तो शून्य सदिश का पहला गुण यह है कि यदि किसी सदिश को, मान लीजिए यहाँ पर कोई सदिश ए है, इसे यदि शून्य सदिश से जोड़ा जाता है तो हमें क्या मिलता है? हमें पुनः वही सदिश मिल जाता है जिससे शून्य सदिश को जोड़ा गया है। अब देखते हैं इसका दूसरा गुण। यदि ऐसा हो कि शून्य सदिश को किसी संख्या से गुणा किया जाए, मान लीजिए यहाँ पर ए कोई संख्या है, यदि हम इस संख्या से क्या करें, शून्य सदिश को गुणा करें, तो ये गुण कहता है कि हमें पुनः क्या मिलेगा, शून्य सदिश ही मिल जाएगा। अब आते हैं इसके तीसरे गुण पर। इसका तीसरा गुण कहता है कि यदि किसी सदिश राशि को, मान लीजिए ए यहाँ पर कोई सदिश राशि है, ठीक है, यदि हम इसे क्या करें, शून्य से गुणा कर दें, शून्य मतलब जो नंबर होता है शून्य, तो इससे गुणा कर दे तो हमें क्या मिलता है, हमें यहाँ पर मिलता है शून्य सदिश। अब यहाँ पर आप ये ध्यान देंगे कि दूसरे गुण में क्या हुआ था, ए यहाँ पर कोई संख्या थी और उसे हमने शून्य सदिश से गुणा किया था, परंतु तीसरे गुण में क्या हुआ, तीसरे गुण में जो सदिश है वह तो कोई सदिश है, परंतु जो संख्या है वो यहाँ पर शून्य है। तो यहाँ पर इतना फर्क है और तब भी क्या आ रहा है, शून्य सदिश ही आ रहा है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं शून्य सदिश का भौतिक उदाहरण। तो पहला उदाहरण है, यदि कोई वस्तु या यदि कोई पिंड ओरिजिन, ओरिजिन क्या होता है, जीरो जीरो पर है, तो इस पिंड का स्थिति वेक्टर क्या होगा, शून्य सदिश। तो पिंड का स्थिति वेक्टर शून्य वेक्टर हो जाएगा। इसका दूसरा उदाहरण क्या हो सकता है, यदि कोई स्थिर पिंड, स्थिर पिंड का यदि वेलोसिटी वेक्टर हम निकालना चाहें तो क्या आएगा, क्योंकि वह स्थिर है तो उसका वेलोसिटी वेक्टर शून्य वेक्टर होगा। तो आप ये समझ गए होंगे कि किसी स्थिर पिंड का वेग वेक्टर क्या होता है, शून्य वेक्टर होता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा कि शून्य सदिश के भौतिक उदाहरण भी हैं। अब हो सकता है आप में से कई लोग ये सोचें कि शून्य और शून्य सदिश में क्या अंतर है। तो पहले बात करेंगे किसकी, शून्य की। शून्य क्या है, शून्य एक वास्तविक संख्या है। वास्तविक संख्या यानी कि रियल नंबर है, यानी इसका परिमाण क्या है, शून्य है। ठीक है, और इसका परिमाण शून्य है। वहीं यदि मैं बात करूं शून्य सदिश की, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, शून्य सदिश जो है वो एक, सबसे पहली बात तो सदिश है यानी कि वेक्टर है। दूसरी बात, इसका जो परिमाण है वो तो शून्य है, ठीक शून्य की तरह ही, परंतु यहाँ पर कितना अंतर होगा कि जो क्योंकि ये सदिश है तो इसका क्या होगा, दिशा भी होगी। तो यहाँ पर जो इसकी दिशा होती है वो कैसी होती है, निर्धारित होती है। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा कि शून्य क्या है, सिर्फ़ एक वास्तविक संख्या है, जबकि शून्य सदिश एक सदिश है, जिसका परिमाण सिर्फ़ शून्य है, दिशा तो उसकी निर्धारित है, ठीक है? अब यहाँ पर एक और प्रश्न आता है कि क्या हम शून्य को शून्य सदिश कह सकते हैं? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा जी नहीं, क्योंकि सिर्फ़ शून्य एक सदिश नहीं कहला सकता, क्योंकि इसका परिमाण जो होगा वो तो शून्य होगा, ठीक है। परंतु सदिश होने के लिए इसके पास एक और चीज़ होनी चाहिए, वो क्या है? दिशा। परंतु जो शून्य है इसके पास कोई दिशा तो निर्धारित है ही नहीं, इसीलिए हम इसे शून्य सदिश नहीं कह सकते, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि हम शून्य को शून्य सदिश क्यों नहीं कह सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको यहाँ पर शून्य सदिश बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।